दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा विधानसभा का चुनाव हो चुका, चुनाव का परिणाम आ चुका, चुनाव परिणाम के बाद सरकार बन चुकी, सरकार अपना काम कर रही है, लेकिन इन सब के बीच में एक चीज़ चलती रही, यानी कि चुनाव परिणाम वाले दिन से लेके 8 अक्टूबर से लेकर के और आज तक जो लगातार जारी है वो ये है कि चुनाव आयोग की जो इलेक्शन प्रोसेस थी, खासकर ईवीएम पर आरोप और उसके साथ में चुनाव में लगे हुए अधिकारियों पर आरोप, ये तमाम चलता रहा है। हालांकि अगर कहें तो चुनाव परिणाम के बाद में कांग्रेस पार्टी ने जो चिट्ठी लिखी थी चुनाव आयोग को, उसका जवाब दे चुका है चुनाव आयोग 1600 से ज़्यादा पेज के एक जवाबी पत्र में। उस जवाबी पत्र में काउंटर कर चुका है कांग्रेस फिर से। उस जवाबी पत्र को कांग्रेस ने काउंटर यूं किया है कि चुनाव आयोग को संवैधानिक ढांचे में रहना चाहिए, और उस काउंटर जवाब के जवाब में भी काउंटर हो चुका है चुनाव आयोग का कि कांग्रेस संतुष्ट है। मतलब ये सब चल रहा है। लेकिन इस सब के बीच आपके साथ मैं आज एक विशेष मुद्दे पर हूँ, और मुद्दा ये कि क्या राजनीतिक दलों को, राजनेताओं को कितनी लिबर्टी होनी चाहिए, और दूसरी बात, क्या प्रशासन और शासन के अधिकारियों को यदि कहीं कोई व्यक्ति या कोई ताकत या राजनीतिक दल या राजनीतिक वजूद वाले लोग उसका बेजा कहीं फ़ायदा तो नहीं उठा रहे। आपसे सारी बात का जिक्र इसलिए करना पड़ रहा है कि आज एक वीडियो देख रहा था सुबह। वीडियो था कि पलवल ज़िले के प्रशासनिक अधिकारियों के साथ में कांग्रेस के दो बड़े नेताओं, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी udaybhan और जो होडल से कैंडिडेट थे विधानसभा के चुनाव जो हार गए लगभग ढाई हज़ार वोट से, और दूसरे पलवल से कैंडिडेट, पलवल विधानसभा के कैंडिडेट पांच बार के एमएलए करण सिंह दलाल, जो चुनाव हार गए लगभग तैंतीस हज़ार से ज़्यादा वोटों से। इन दोनों नेताओं का और जिला प्रशासन के, जिसके अंदर पलवल के जिले के उपायुक्त डॉक्टर हरीश थे, जिसके अंदर होडल के एसडीएम थे, जिसके अंदर पलवल की एसडीएम ज्योति थी, और इनके साथ में मौजूद थे कुछ खबर नवीस और कुछ राजनेताओं के जो उनके साथ के लोग होते होते हैं, उनके समर्थक कहें, उनके शुभचिंतक कहें, उनकी पार्टी के पदाधिकारी, जो भी लोग आप कह सकते हैं। जिस विषय को लेकर के अब आपसे मैं बात करना चाह रहा हूं, वो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि कई बैठकें ऐसी होती हैं, जिला प्रशासन के साथ में किसी संगठन की बैठक हो, जिले के आला अधिकारियों के साथ में किसी महत्वपूर्ण विषय को लेकर के कोई पॉलिटिशियंस की बैठक हो, और फिर खासकर जिस विषय को लेकर वो बैठक हो रही थी, चुनाव के मामले को लेकर के, उसका वीडियो बना और सोशल मीडिया पर, यूट्यूब और Facebook पर, जो पलवल के एक पत्रकार साथी हैं जो अपना यूट्यूब और Facebook पेज चलाते हैं, यूट्यूबर हैं, और उन्होंने अपने Facebook पेज और यूट्यूब पर अपलोड किया। मैं वो वीडियो देख रहा था दो।
किसी ने भेजे थे तो आज उनको देखा और देख करके पलवल के ज़िले के उपायुक्त से भी हमारी टेलीफोनिक मैंने बातचीत की और उनसे पूछा और उनसे बातचीत भी की। हालांकि पलवल के ज़िले के उपायुक्त ये कह रहे थे कि उनके संज्ञान में ये नहीं था कि ये जो वीडियो टेप हो रहा है, वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, कोई क्या मीडिया का व्यक्ति है। और इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि वाकई ये नहीं होना चाहिए था। खैर, आप एक झलकी देखें इस वीडियो की।
सिक्योरिटी से तो खतरा है जी। ये जो एसपी है ये हैकर है खुद, इसका मैंने वो निकलवाया है। ये तो साइबर क्राइम का बड़ा मशहूर हैकर है, इसने तो बुक भी ऑथर की है और इसे लगाया इसलिए है। शत्रुजीत कपूर का गुलाम है ये, और शत्रुजीत कपूर से हमारा झगड़ा रहता है, मुकदमे भी चल रहे हैं।
प्लीज इस तरह की भाषाएं तो मत यूज कीजिए आप आप ऑफिस में बैठे।
ये लगाए इसलिए है।
सर उसमें एक्चुअली सिगरेट सील लगा के।
जो मैं आपको बता रहा था कि इसके अंदर बैठे हुए हैं पलवल के ज़िले के उपायुक्त, इसके साथ में बैठे हुए हैं कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी udaybhan, करण सिंह दलाल, पलवल की एसडीएम ज्योति, होडल के एसडीएम और इनके साथ में कुछ और लोग। वार्ता का दौर चल रहा है और वार्ता का जो विषय है, जो मुद्दा है, वो ये है कि क्या चुनाव के अंदर अनियमितता बरती गई। पलवल के जो प्रत्याशी थे कांग्रेस के करण सिंह दलाल, उनका आरोप है पलवल के पुलिस अधीक्षक पर, पलवल के कई पुलिसकर्मियों पर, इसके साथ साथ कुछ प्रशासनिक लोगों को भी उनको आपत्ति है, ऐतराज है। और करण सिंह दलाल का ऐतराज ये है कि चुनाव की गणना से जो मतगणना हो रही थी उससे एक दिन पहले, एक रात को पहले, यानी कि लगभग मतगणना से लगभग आठ या नौ घंटे पहले, वो कहते हैं कि सीसीटीवी फुटेज जो रिकॉर्डिंग हो रही थी वो बंद हो गई। हालांकि जिला प्रशासन ये कहता है कि जिस स्क्रीन पर वो चलाई जा रही थी उस स्क्रीन पर कोई टेक्निकल इश्यूज आए और उस वजह से हुआ, क्योंकि डीवीआर में सब कुछ रिकॉर्ड है। दूसरी बात, करण सिंह दलाल जिले के कई पुलिस, पुलिस के आला अधिकारी पर, उनके साथ में पुलिस के और कर्मचारियों अधिकारियों पर आरोप लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि वो चुनाव में पार्टी बन गए। उसके पक्ष में करण सिंह दलाल अपनी बात कह भी रहे हैं। हालांकि हम इन सब बातों से ना इत्तेफाक रखते हैं ना हम इख्तराम रखते हैं, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि चुनाव के अंदर सबसे महत्वपूर्ण जो जिम्मेदारी होती है पुलिस के आला अधिकारियों की या प्रशासन के आला अधिकारियों की, वो महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है कि चुनाव को शांतिपूर्वक तरीके से संपन्न करा लिया जाए। जब चुनाव होता है तो दोनों पक्ष, यानी कि पक्ष और विपक्ष, जो चुनाव लड़ रहा है और उनके सामने जो चुनाव लड़ रहा है, दोनों एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप भी लगाते हैं, दोनों की तरफ से शिकायतें भी होती हैं, उन शिकायतों पर एक्शन भी लिया जाता है। एक्शन लिया जाता है जिस प्रकार की शिकायत होती है, जैसा शिकायत का स्वरूप हुआ करता है। हर एक शिकायत को क्या चुनाव से जोड़ा जाएगा, इस बात को भी देखा जाता है। खैर, महत्वपूर्ण बात जिस पर मैं आपके साथ आ रहा था, जिस पर मैंने शुरू की और उसी बात पर मैं आगे बढ़ रहा हूँ कि जो बैठक चल रही थी जिले के प्रशासनिक अधिकारियों के साथ में, सबसे अधिकारी जिले के डीसी होते हैं, जिले के उपायुक्त होते हैं, वो उस बैठक के अंदर हैं और उसके सामने बैठे हुए हैं कांग्रेस के नेतागण।
प्रशासनिक अधिकारी और भी बैठे हुए हैं। उस बातचीत के दौर में जिस प्रकार की जो टिप्पणियाँ हैं या जिस प्रकार की बातचीत कही जा रही हैं, अगर मैं उन पर जाए बिना मैं आपसे सीधे सीधे अगले बात पर आऊँ कि एक लहजा होता है, एक तरीका हुआ करता है शिकायत का। सबसे महत्वपूर्ण तो हुआ करता है कि यदि आप शिकायत देने जा रहे हैं तो ऐसा शायद आज तक के हमारे पत्रकारिता जीवन के अंदर, जिसके अंदर कि हम लगभग 20 साल से हम भी कर रहे हैं, और उपमंडल से लेकर और प्रदेश स्तर की प्रशासनिक और राजनीतिक बैठकों के अंदर जाने का और भागीदारी का मौका भी मिला, लेकिन ऐसा पहला ही वाकया था जिसके अंदर कि वो रिकॉर्डिंग की गई और उस रिकॉर्डिंग को सोशल मीडिया पर डाला गया। महत्वपूर्ण बात यह आ जाती है कि आखिर लोगों के बीच संदेश देने का क्या उद्देश्य कह सकते हैं, क्या उसका एम था, क्या टारगेट किया जाना था किसी को, या क्या उसके पीछे लॉजिक था। क्योंकि जब भी कभी शिकायत दी जाती है तो शिकायत हमेशा रिटर्न हुआ करती है दोस्तों। अगर हमें कोई प्रशासन से शिकायत है, हम खुद अगर कोई पॉलिटिकल व्यक्तित्व हैं, हम कोई पॉलिटिकल चरित्र हैं, या इसके अलावा किसी भी विषय पर अगर कोई प्रशासनिक शिकायत देनी होती है तो उस पर क्रमवार बिंदुवार लिख करके दिया जाता है कि हमें फलां फलां अमुक बिंदुओं पर हमारी ये शिकायत है, उस शिकायत को दिया जाता है। अगर कहीं वो शिकायत सार्वजनिक वाले हुआ करती हैं तो फिर उसके अंदर अगर बहुत ज़्यादा हुआ करता है तो अखबार के लिए उसको फ़ोटो खींची जाती है और अखबार के अंदर वो अमुक जनप्रतिनिधि, अमुक नेता अपने वो फ़ोटो अखबार में चस्पा करवा लेते हैं कि या अखबार में प्रिंट करा लेते हैं कि हमने इन विषयों पर ज़िले के आला अधिकारियों का ध्यान आकर्षित किया। ये समस्याएँ थी, इस प्रकार का समस्याएँ थी, इस प्रकार की परेशानियाँ आ रही थी, या इन इस प्रकार की हमें कहीं पर भी बद इंतजामी दिख रही थी, या इस प्रकार की कहीं किसी भी कार्य के अंदर अनियमितताएं सामने आ रही थी, उसको लेकर के शिकायत दी जाती है और शिकायत का फोटो चस्पा हो जाता है, रिकॉर्ड के लिए वही बहुत होता है। लेकिन जो मैं आपको बता रहा था कि लगभग आधे से पौने घंटे की 40-45 मिनट, मिनट का जो कन्वर्सेशन हुआ अधिकारियों और राजनेताओं के बीच में, उसका आखिर किस प्रकार से तो प्रशासन ने इजाज़त दी होगी और किस लिहाज से शिकायतकर्ताओं ने, जो शिकायतकर्ता नेता थे कांग्रेस के बड़े नेता उदय भान और करण सिंह दलाल, किस लिहाज से, किस सोच से, किस उद्देश्य से उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग कराई गई होंगी। क्योंकि जो वहाँ पर टॉक चल रही है, जो बातचीत है, वो शिकायत तो ज़रूर है, लेकिन उस बातचीत को आप किसी भी लिहाज से प्रूफ भी नहीं मान सकते। किसी लिहाज से ये नहीं कह सकते कि अब कहीं अदालती प्रक्रिया में, और वैसे भी अदालती प्रक्रिया में इस प्रकार की बातों को प्रूफ के तौर पर लिया भी नहीं जा सकता, खासकर जिन चीज़ों की रिकॉर्डिंग वाजिब भी ना मानी जाती हो। अब महत्वपूर्ण बात ये आ जाती है जो मैंने आपको बताया कि ज़िले के जो बड़े नेता हैं, जिनकी शिकायत थी, जिनको चुनाव को लेकर के, क्योंकि चुनाव को लेकर शिकायत तो है, चुनाव को लेकर शिकायत है कांग्रेस के नेताओं की। कांग्रेस के नेताओं का ये मानना है कि ये चुनाव उनका था, वो चुनाव जीत रहे थे और इस चुनाव को सरकार ने, यानी कि जो आज की सरकार है हरियाणा की और केंद्र की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, कांग्रेस के नेताओं के ये आरोप है कि इस इलेक्शन को उनसे लूट लिया गया। मैंने आपको अपने वीडियो में पहले भी कहा था कि केवल आरोप और प्रत्यारोप से बात नहीं बनती जब तक वो बात साबित ना हो जाए। ईवीएम पर आरोप कोई नई बात नहीं है, कोई ईवीएम पर आरोप पहली बार लग रहे हों, लेकिन जिस प्रकार से ईवीएम पर आरोप और जिस प्रकार चुनाव में अनियमितता की बातें और जिस प्रकार से अधिकारियों की शिकायत और उनका फिर लाइव प्रसारण, ये ज़रूर पहली बार है, ऐसा ज़रूर पहली बार हुआ है। हालांकि पलवल के ज़िले के उपायुक्त में आपको बताया कि उनसे हमारी टेलीफोनिक काफ़ी देर बात हुई थी और वो बता रहे थे कि उनके संज्ञान में नहीं था, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह आ जाती है कि चाहे वो मीडिया के लोग थे या नहीं थे, क्या इस प्रकार की कन्वर्सेशन को, इस प्रकार की बातचीत को, या कोई प्रतिनिधि मंडल अगर अपना ज्ञापन देने गया हुआ है तो क्या उसकी इतनी लंबी, उसकी minute to minute video recording कहाँ तक वाजिब है? सबसे महत्वपूर्ण बात आ जाती है, क्या इस प्रकार के जो काम होते हैं, इस प्रकार के जो अगर उसको प्रूफ बनाया जा रहा है या उसको कहीं किसी पटल पर रखे जाने के लिए बनाया जा रहा है तो वो कितना वाजिब है? क्या इस प्रकार से रिकॉर्डिंग की परमिशन दी जा सकती है? अगर कोई आधिकारिक बैठक हो रही है जिसके अंदर की आधिकारिक बैठक यूँ हो गई कि अगर बड़े नेता समय लेकर के गए हुए अधिकारियों के साथ में तो बैठक आधिकारिक हो गई। आधिकारिक बैठक यूँ हो गई कि संबंधित समस्याओं को लेकर अगर जिले के उपायुक्त ने दोनों एसडीएम्स को अपने साथ बिठाया, संबंधित अधिकारियों को बुलाया गया बीच में, तो फिर ये आधिकारिक बैठक हो गई। और उस आधिकारिक बैठक की प्राइवेट स्तर पर रिकॉर्डिंग होना, फिर उसका वायरल होना किस हद तक वाजिब माना जा सकता है? क्या ये शासन, प्रशासन, सरकार और तंत्र पर किसी प्रकार का दबाव बनाने का प्रयास हो सकता है और या फिर इसके कोई और अन्य उद्देश्य उद्देश्य या एम निर्धारित किए जा सकते हैं? और सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों, आज जिस प्रकार से पूरे हरियाणा के अंदर एक बात चल रही है, कांग्रेस के नेता आरोप लगा रहे हैं, चुनाव आयोग जवाब दे चुका है, आरोप प्रत्यारोप पर जवाब पर जवाब, काउंटर जवाब, ये सब चल रहा है। क्या इसका जो अगला चरण कौन सा हो सकता है? क्या आपको भी लगता है कि चुनावी प्रक्रिया के अंदर किसी प्रकार की कोई हेराफेरी या गड़बड़ी की गुंजाइश थी, या चुनावी प्रक्रिया के अंदर किसी प्रकार की हेराफेरी या कोई अनियमितता या कोई गड़बड़ी हुई? आपको क्या लगता है कि जिस प्रकार से कांग्रेस के लोग आरोप लगा रहे हैं, वो आरोप किस हद तक सही माने जा सकते हैं? क्योंकि अगर ये कहा जाएगा कि अमुक विधानसभा क्षेत्र में जीत हुई तो अमुक विधानसभा क्षेत्र में हार भी हुई। अगर हम ये कहें, अब मैं उस वीडियो में देख रहा था कि कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी udaybhan कुछ विधानसभा क्षेत्रों की बात कर रहे थे नाम लेकर के, जहां की कई स्थान ऐसे हैं कि जहां पर मार्जिन बहुत कम रहा, तो फिर उस गिनती के अंदर तो आदमपुर भी आना चाहिए जहां पर कि भारतीय जनता पार्टी बहुत छोटे मार्जिन से चुनाव हार गई। उस गिनती के अंदर तो रोहतक भी आना चाहिए जहां पर मनीष ग्रोवर बहुत छोटे अंतर से चुनाव हार, हार गए और देर रात तक वो चुनाव परिणाम रुका रहा। ऐसे कई वाक़े रहे जिसको लेकर के शिकायतें और आरोप प्रत्यारोप पर सारी बातें हो सकती हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है जो मैं आपसे पूछना चाह रहा था, और हमारा जो आपके प्रति आपके पास जो सवाल है, क्योंकि हमारे जो सुधी दर्शक हैं वो कमेंट्स बॉक्स में अपने कम, अपने जो जवाब होते हैं कमेंट्स हमेशा हमें दिया करते हैं। तो आपको क्या लगता है कि चुनाव प्रक्रिया वाकई किसी प्रकार से दूषित थी, उसमें कोई दोष था, और या फिर इसको कहीं बड़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है? और दूसरा महत्वपूर्ण सवाल कि क्या वाकई जो कांग्रेस आरोप लगा रही है उन आरोपों में कोई दम भी है, और या फिर जनता के मैंडेट को किसी प्रकार से वो चुनौती दे रहे हैं? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।